हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। My name is Ashish Giri. काफ़ी सारे बीएससी के स्टूडेंट्स ने मुझे वीडियोस के नीचे कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन पूछा है कि सर हमें MSc किस सब्जेक्ट से करना चाहिए, MSc microbiology से, MSc biotechnology से, MSc biochemistry से। इन तीनों के रिगार्डेड कंपैरेटिव क्वेश्चन भी बहुत सारे पूछे गए थे। Which is better, MSc biotechnology और MSc biochemistry, इन दोनों में क्या बेटर है, कौन सा हमें चूज़ करना चाहिए, किस स्पेशलाइजेशन से हमें MSc करनी चाहिए। इस प्रकार के काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे गए थे जिनके आंसर्स मैं आपको इस वीडियो के अंदर देने वाला हूँ। इस वीडियो के अंदर बेसिकली मैं कुछ इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स के बारे में डिस्कस करूंगा जिसके बेस पर आप ये आसानी से डिसाइड कर सकते हैं कि आपको MSc किस सब्जेक्ट से करना चाहिए, किस स्पेशलाइजेशन से करना चाहिए। फर्स्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट, आप लोग ध्यान रखें इन तीनों स्पेशलाइजेशन के अंदर अच्छी इंप्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ है, तो वहाँ पर आप बेफिक्र हो जाइए। आपको देखना पड़ेगा कि आपका इंटरेस्ट किस Subjects में आता है, ठीक है। आपको ये भी ध्यान रखना होगा कि आपने बीएससी किस सब्जेक्ट से किया है। अगर आपने BSc microbiology से किया है तो आपको MSc भी microbiology से कर लेनी चाहिए। अगर आपने BSc biotechnology से किया है तो आपको MSc biotechnology से करना चाहिए, वो आपके लिए ज़्यादा बेटर होगा। अगर आपने BSc biochemistry से किया है तो आपको MSc भी biochemistry से ही कर लेना चाहिए, वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेटर होगा। तो आपको ये ध्यान रखना है फर्स्ट ऑफ ऑल कि आपने बीएससी किस सब्जेक्ट से किया है। इसके बाद स्टूडेंट, काफ़ी सारे ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने अपनी BSc microbiology से कंप्लीट किया है बट वो MSc biochemistry से कंप्लीट करना चाहते हैं, तो क्या ये सही है, क्या ये सही रहेगा उनके लिए, वो कंफ्यूज हैं। तो इस वीडियो के अंदर मैं उसके बारे में भी डिस्कस करूंगा। जैसे कि क्वेश्चन है which one should I prefer among MSc in microbiology और MSc in biotechnology, MSc in biochemistry. तो इन तीनों में अगर आपको डिसाइड करना है तो पहले आप लोग ये देखिए, जैसे कि मैं आपसे क्वेश्चन पूछूं do you love organic chemistry और बायोलॉजी, या मेरा क्वेश्चन है कि आप बायोलॉजी के साथ साथ क्या आप केमिस्ट्री की भी नॉलेज रखते हैं, तो ऐसे में आपको biochemistry चुन लेना चाहिए, वो आपके लिए ज़्यादा बेटर ऑप्शन होगा। या इसके बाद आपको केमिस्ट्री की बहुत ज़्यादा नॉलेज नहीं है और आप कंफ्यूज हैं कि आपको MSc biotechnology से करना चाहिए या microbiology से करना चाहिए, तो इन दोनों में आप लोग ध्यान रखें स्टूडेंट कि microbiology थोड़ा एक्सटेंसिव फील्ड है, ठीक है, और biotechnology जस्ट उसके ही सिलेबस का एक हिस्सा है जिसे आप थोड़ा डीपली स्टडी करते हैं। biotechnology के अंदर आप थोड़ा डिटेल में बायोलॉजिकल टेक्निक्स के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। इसके अंदर आप जो जेनेटिकली मॉडिफाइंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनसे आप कैसे एंटीबायोटिक या हार्मोन्स या अदर प्रोडक्ट कैसे प्रोड्यूस कर सकते हैं उसके बारे में आप लोग स्टडी करते हैं। लेकिन microbiology का जो सिलेबस है वो काफ़ी ब्रॉड होता है और बेसिकली इसमें जो जॉब्स होते हैं वो भी रिसर्च ओरिएंटेड ही होते हैं। ज़्यादातर आप लोग नोटिस करेंगे स्टूडेंट कि microbiology के अंदर काफ़ी सारे ऐसे बेसिक लेबोरेटरी टेक्निक यूज होती हैं जिस पर पूरी तरह से biotechnology डिपेंड रहती है। अब दूसरी तरफ आप लोग ध्यान से देखें तो काफी सारे ऐसे बायोटेक्नोलॉजिकल मेथड्स होते हैं जो कि microbiology के डेवलपमेंट के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। आप लोग ध्यान से इन दोनों के बीच कंपैरिजन करेंगे तो microbiology थोड़ा ब्रॉड हो जाता है और ये जो biotechnology है थोड़ा स्पेसिफिक हो जाता है। तो इन दोनों के कंपैरिजन में स्टूडेंट मेरा ओपिनियन है कि आप MSc biotechnology से कर लीजिए, वो आपके लिए ज़्यादा बेटर होगा। अगर आप लोग MSc microbiology और biotechnology का कंपेरिजन करेंगे तो biotechnology थोड़ा ज़्यादा एडवांस हो जाता है, इसमें आप लोग ज़्यादा डीपली स्टडी करते हैं किसी एक स्पेसिफिक चीज़ के बारे में। और यहाँ पर ध्यान रहे स्टूडेंट कि अगर आपने MSc biotechnology के ऊपर मैंने जो डिटेल वीडियो बनाया है जिसमें मैंने आपको बताया कि आप MSc biotechnology के लिए बेस्ट कॉलेजेस कौन से हैं, या इस पूरे कोर्स के बारे में और जॉब अपॉर्चुनिटीज़ के बारे में काफ़ी डिटेल में एक वीडियो बनाया है, साथ में microbiology का भी बनाया है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप लोग कंफ्यूज हैं तो पहले उन दोनों वीडियोस को देखिए, क्योंकि उसमें मैंने काफ़ी डिटेल में ऐसे पैरामीटर्स दिए हैं जिसके बेस पर आप ये डिसाइड कर सकते हैं। तो उन्हीं सब के बेसिस पर मुझे लगता है कि आपको MSc biotechnology से कर लेना चाहिए। इसके बाद कुछ स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि क्वेश्चन पूछते हैं which is better MSc biochemistry और MSc biotechnology. अगर MSc biochemistry और बायोटेक्नोलॉजी का कंपेरिजन करें तो इन दोनों में कौन सा बेटर होता है? तो देखिए यहाँ पर मेरे अकॉर्डिंग आपका जो इंटरेस्ट है वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा, क्योंकि biochemistry के अंदर आप स्टडी करते हैं जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है उनके केमिकल प्रोसेसेस के बारे में, सब्सटेंसेस के बारे में, जो बायोमोलिक्यूल्स होते हैं जैसे प्रोटीन्स हैं, एंजाइम्स हैं, लिपिड्स होते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं, इनको काफ़ी डिटेल में पढ़ते हैं आप लोग, ठीक है। वहीं पर अगर आप लोग बायोटेक्नोलॉजी को ध्यान से देखें तो इसमें इन्वॉल्व रहता है use of biological system and organism to develop product and technologies, right. इसमें इंक्लूड रहता है basically animal biotech, plant biotech और माइक्रोबियल बायोटेक। जबकि मैंने आपको कहा था कि microbiology के अंदर ही आते हैं ये तीनों की तीनों जो बायोटेक है ये microbiology के अंदर ही आते हैं। इसीलिए मैंने आपको कहा कि एक तरीके से microbiology पूरा समंदर है और ये जो बायोटेक्नोलॉजी है इसका स्पेसिफिक पार्ट है, राइट। इसे आप नदी समझ सकते हैं। तो सिंपली स्टूडेंट यदि आप इंटरेस्टेड है लिविंग ऑर्गेनिज्म के केमिकल और मोलिकुलर एस्पेक्ट से तो आपको MSc biochemistry चुन लेना चाहिए। लेकिन यदि आप इंटरेस्टेड है बायोलॉजिकल प्रोसेस के एप्लीकेशन या new technologies and product development में तो आपको MSc biotechnology से करना चाहिए, राइट। इसके बाद फाइनली एक स्टूडेंट ने क्वेश्चन पूछा था कि sir which is better MSc microbiology और MSc biochemistry, यानी कि अगर उसे चुनना हो MSc microbiology और MSc biochemistry में तो उसे कौन सा सब्जेक्ट चुनना चाहिए, किस स्पेशलाइजेशन से अपनी मास्टर डिग्री कंप्लीट करनी चाहिए। तो ये दोनों के दोनों स्पेशलाइजेशन रिसर्च ओरिएंटेड है, राइट। तो यहाँ पर भी इंटरेस्ट एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा ये डिसाइड करने में, यानी कि डिसाइडिंग फैक्टर क्या है, आपका इंटरेस्ट। यदि आपका इंटरेस्ट biochemistry में है तो आपको biochemistry चुन लेना चाहिए, और यदि आपका इंटरेस्ट है छोटे-छोटे ऑर्गेनिज्म को स्टडी करने में जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं तो आपको microbiology चुन लेना चाहिए, राइट। बट स्टूडेंट यदि आप लोग मेरा ओपिनियन जानना चाहते हैं कि MSc biochemistry और MSc microbiology में क्या चुनना चाहिए तो मैं आपको कहूँगा देखो biochemistry क्या है, इसमें आप डिस्कवर करते हैं न्यू ड्रग्स के बारे में, न्यू मेडिसिन के बारे में, यानी पूरा हेल्थ केयर के अंदर आ जाता है। तो मेरे अकॉर्डिंग MSc biochemistry थोड़ा ज़्यादा सही रहता है इंडिया के अंदर। इंडिया के अंदर अगर आप लोग MSc biochemistry से करें तो वो ज़्यादा आपके लिए बेटर ऑप्शन है, ठीक है। जितनी भी फार्मास्यूटिकल कंपनीज होती हैं, बायोटेक कंपनीज होती हैं, वहाँ के काफ़ी सारे डिपार्टमेंट्स हैं जिसमें आपको रिक्रूट किया जाता है, जैसे फॉर एग्जाम्पल प्रोडक्शन में या क्वालिटी कंट्रोल में या रिसर्च डेवलपमेंट में या क्वालिटी सिस्टम में, तो यहाँ पर आपकी आसानी से जॉब लग सकती है। तो इसलिए मैंने आपको कहा कि MSc microbiology के बजाय अगर आप लोग MSc biochemistry कर लेते हैं तो वो आपके लिए थोड़ा ज़्यादा बेटर ऑप्शन होता है। एक बार फिर से स्टूडेंट मैं रिवाइज कर दूं कि इन तीनों स्पेशलाइजेशन के अंदर इक्वल जॉब अपॉर्चुनिटीज़ है, बट थोड़ा डिफरेंट जॉब अपॉर्चुनिटीज़ होती है, ठीक है। अगर आपने MSc microbiology का डिटेल वीडियो नहीं देखा है, MSc biotechnology का डिटेल वीडियो नहीं देखा है या MSc biochemistry के ऊपर डिटेल वीडियो नहीं देखा है तो उसको एक बार आप लोग देख लीजिए, क्योंकि वो वीडियोस भी आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे डिसाइड करने में, डिसाइडिंग फैक्टर वीडियोज़ हैं वो, तो आप लोग उनको भी देख सकते हैं।
फाइनल स्टूडेंट, यदि मैं अपना ओपिनियन डिक्रीजिंग ऑर्डर में रखूं तो मैं सबसे पहले प्राइमरी मेरे लिए रहेगा MSc biotechnology, उसके बाद MSc biochemistry, उसके बाद MSc microbiology. तो इन तीनों में मुझे बेटर ऑप्शन MSc biotechnology लगता है क्योंकि वो ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी है, उसमें काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट है और MSc biochemistry भी काफ़ी बेहतर है। MSc microbiology थोड़ा बहुत ज़्यादा ब्रॉड हो जाता है, इसलिए आप लोग इसमें स्पेसिफिक चीज़ों के बारे में स्टडी नहीं कर पाते हैं, राइट। सो स्टूडेंट्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं। इसके अलावा और भी किसी चीज़ पर वीडियो चाहिए तो आप लोग कमेंट सेक्शन में मेंशन कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।